ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और इसमें बहुत ही सुंदर कलर आया है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं पटेटो और स्वीट कॉर्न से बनने वाले लॉलीपॉप्स। इसके लिए मैंने लिया है छह उबले हुए आलू, दो पीस ब्रेड, एक कप स्वीट कॉर्न को हमने बॉईल कर लिया है, एक कप पत्ता गोभी बारीक कटी हुई, दो कटे हुए प्याज, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। साथ में हम लेंगे गरम मसाला, चाट मसाला, नमक और लाल मिर्ची। साथ ही सारे इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले हम ब्रेड को मिक्सी में चलाकर इसका क्रम बनाएँगे। ये ब्रेड का क्रम मैंने बना लिया है। अब हम आलू को मैश करेंगे। आलू को हमें हाथ से ही मैश करना है, इसको चॉपर से या किसी से भी कद्दूकस नहीं करना है। इसको हाथों से इसी तरह तोड़ लेंगे हम। आलू अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम इसमें स्वीट कॉर्न ऐड करेंगे। साथ में इसमें मिलाएँगे पत्ता गोभी, कटे हुए प्याज और कटी हुई हरी मिर्ची। इन सभी को अच्छे से हम मिलाएँगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। नमक मिलाएँगे स्वादानुसार, थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले भी अच्छे से हमने मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके ब्रेड क्रम्ब ऐड करेंगे। ये मिक्स अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम इसको लॉलीपॉप का शेप देंगे। इसके लिए एक थोड़ा सा पोर्शन हम लेंगे, इस तरह से सर्कल बनाएँगे, उसको थोड़ा सा ओवल शेप हम कर देंगे, ये इस तरह से, और इसमें बीच में एक स्टिक ऐड करेंगे। ये बनके हमारा तैयार है। अब जो हमारा ब्रेड क्रम्ब बचा था उसमें हम इसको इस तरह से चारों तरफ से इसको लपेट लेंगे।
देखिए, बस इस तरह से। इस तरह से पहले सारे लॉलीपॉप हम बना के तैयार कर लेंगे। ये सभी लॉलीपॉप बना के मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इसको हम डीप फ्राई करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम लॉलीपॉप को डीप फ्राई करेंगे। ये नीचे से थोड़े से गोल्डन हो जाएँगे, उसके बाद इसको हम टर्न करेंगे। इसको एकदम से नहीं छेड़ना, नहीं तो ये टूट जाएँगे। ये नीचे से थोड़े थोड़े सिक गए हैं। अभी इसमें ऊपर से हम थोड़ा सा ऐसे तेल डालेंगे और फिर उसके बाद इसको धीरे धीरे टर्न करेंगे। एक साइड से ये अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। इसी तरह से दूसरी साइड से भी हम इसको गोल्डन होने देंगे। ये चारों तरफ से अच्छे से तलकर तैयार हो गए हैं। ये सभी इसी तरह से हम तल लेंगे। ये सभी लॉलीपॉप्स बनकर तैयार हो गए हैं। ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और इसमें बहुत ही सुंदर कलर आया है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.